Good morning my beautiful family, welcome and welcome back to my channel. मैं हूँ सोना और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ Sunday selfcare routine जो मैं हर Sunday करती हूँ। सुबह उठी थी मैं एट थर्टी ए एम में और उसके बाद मैं कॉफ़ी पी रही हूँ। नींद कंप्लीट नहीं होने के वजह से थोड़ा सा अच्छा भी नहीं लगता है ना, ड्राउजीनेस रहता है, वैसे वाला मॉर्निंग था। और मेरी तबीयत भी ख़राब होने को आ गया है, जैसे गले में दर्द होता है ना कोल्ड फीवर होने से पहले, वैसे वाला हालत है। और मेरी मम्मा बात कर रहे थे तब तब मैं अपनी हेयर को देख रही थी, हाय कितना ख़राब हो गया है मेरा हेयर, क्योंकि मैं इस वीक में कोई भी हेयर पैक नहीं यूज़ की हूँ और मेरे फेस में बहुत सारा पिंपल आ गया था, तो मैं उसे फील कर रही थी। और कितना बाकी है, कितना बचा है, गया है कि नहीं, बहुत कम गया है, नाइन्टी परसेंट कम गया है, बस थोड़ा थोड़ा है कहीं कहीं पे एक एक छोटा छोटा टीनी टीनी जो हुआ था वो ऑलमोस्ट ठीक हो गया है। कॉफ़ी पीने ये पीते पीते मैं ये सोच रही थी कि हालांकि मुझे ये ये वाला वॉइस ओवर ना अच्छे से आती नहीं है, मतलब खुद को एक्सप्लेन नहीं कर पाती हूँ। नॉर्मल haircare skincare होगा तो मैं कर लेती हूँ। थोड़ा सा सर दर्द भी है और मेरे स्किन का हालत भी आप देख सकते हैं बहुत ही ख़राब हो चुका है। मैं कुछ भी नहीं की हूँ इस वीक में, मैं कुछ भी नहीं की हूँ, बस सोई हूँ। <laughs> और मुझे लगा कि नहीं Sunday है तो ख़ुद को पैम्पर करना चाहिए, थोड़ा सा तो ठीक दिखना चाहिए, नहीं तो बहुत ज़्यादा ख़राब लग रहा था। और मैं यहाँ पे ब्रेकफास्ट कर रही हूँ और ब्रेकफास्ट मेरा ऑलमोस्ट टाइम रागी ही होता है, और रागी नहीं हुआ तो फिर मैं मैगी खा लेती हूँ, नहीं तो सत्तू पी लेती हूँ। मुझे ब्रेकफास्ट करना उतना पसंद नहीं है, हालांकि मुझे हमेशा डांट पड़ती है ब्रेकफास्ट के लिए, लंच डिनर के लिए उतना डांट नहीं पड़ती है, लेकिन ब्रेकफास्ट मैं हमेशा मिस कर देती हूँ, भूल जाती हूँ काम के चक्कर में। और मेरे हेयर को देख के मुझे बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा था, हेयर एंड स्किन बहुत ख़राब है नो डाउट। इसको एक ही बार में ठीक करने का एक ही उपाय है जो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। अगर पूरा वीक आप कुछ भी नहीं किए हो ना तो भी आपको इस ये सब करोगे तो फिर आपका हेयर एंड स्किन नॉर्मली ठीक हो जाएगा। और बहुत ही सिंपल स्टेप्स है, उतना ज़्यादा मतलब तामझाम नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पे मैं ले रही हूँ two teaspoon RATANJOT hair oil जो मैं खुद ही बनाई थी घर पे। नेक्स्ट हीना ऑयल ले रही हूँ, ये भी मैं डीआईवाई की थी और ये दोनों मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। ये दोनों को मिक्स कर रही हूँ। रतनजोत है ना हमारे जो हेयर को अच्छे से सॉफ्ट कर लेगा, फ्रिजीनेस को दूर कर देगा, स्मूथ कर देगा, मैनेजेबल कर देगा। और ये जो हालत है चोटी बनाने के बाद, ये सारे चीज़ें ठीक होगा। इसको अच्छे से मैं मसाज करूँगी अपनी स्कैल्प में, हेयर में। हेयर में मसाज नहीं करना है, हेयर में सिर्फ अप्लाई करना है RATANJOT hair oil को। और हीना ऑयल भी बहुत ही थिक ऑयल होता है, तो आप काइंडली हेयर में ज़्यादा मसाज मत कीजिएगा, हेयर में जस्ट डैप करके अच्छे से अप्लाई कर लीजिएगा, लेकिन स्कैल्प को अच्छे से अप्लाई करके मसाज करना है।
RATANJOT HAIR OIL जो है वो थोड़ा सा ठंडा है, मतलब जैसे एक एक ऑयल होता है ना, किसी किसी को लगाने से ठंडा हो जाता है। तो जिन लोगों को होता है ना ये सर हाई रहता है, वो रतनजोत ऑयल बारिश के दिन या वो ठंडा के दिन, विंटर या रेनी सीजन में अप्लाई ना करें, वो समर सीजन में अप्लाई करें। और अगर अप्लाई करके आप मैनेज कर सकते हो। वैसे ये वाला जो ठंडा हुआ है मुझे इसी ऑयल के वजह से हुआ है, थोड़ा सा ज़्यादा गला ख़राब हो गया है, प्लीज़ डोंट माइंड। इसको अच्छे से अप्लाई करना है और वॉश करना है। मैं वॉश करने के बाद भी आप लोगों के साथ अब मेरा हेयर का टेक्सचर शेयर कर दूँगी। लेकिन हाँ, ये वाला है कि अगर आप ये हेयर ऑयल कंटिन्यूसली यूज़ करेंगे तो आपका हेयर फॉल 90% तक कम जाएगा। नेक्स्ट आपकी हेयर ग्रोथ भी प्रमोट होगा, डैंड्रफ को ट्रीट करेगा। HEENA OIL भी बहुत ही अमेजिंग है और ये दोनों को मैं मिक्स करके अप्लाई कर रही हूँ। और ये दोनों का जो डीआईवाई प्रिपरेशन है मैं ऑलरेडी आप लोगों के साथ वीडियो शेयर कर दी हूँ, फिर भी आप लोगों के लिए मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूँगी, अगर आप चाहो तो वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। बहुत ही सिंपली बनता है। रतनजोत के बारे में इतना बोलूँगी कि आप ज़रा देख के उसको पिक कीजिएगा, डुप्लीकेट आ जाएगा तो फिर आपका हेयर ग्रो के ऊपर कुछ भी काम नहीं करेगा। ये मिक्सचर तो आपको याद ही होगा, इसमें मुल्तानी मिट्टी, रागी और मसूर दाल, इसके साथ साथ और भी बहुत सारा चीज़ है। इसका वीडियो भी मैं ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर कर दी हूँ। कर्ड के साथ मिक्स कर रही हूँ एंड एक फेस पैक, स्मूथ पैक बनाना है और मैं अपनी एंटायर फेस में अप्लाई कर दूँगी, क्योंकि शकल का हालत तो आपको पता ही है, पूरा का पूरा ख़राब है। ऑयलिंग करने के बाद मैं फेस वॉश कर दी थी और जो फेस वॉश मैं अप्लाई की थी वो है मसूर दाल एंड मुल्तानी मिट्टी का फेस वॉश अप्लाई की थी, मतलब डीआईवाई वाला। अभी पिंपल है तो फिर मैं अवॉइड कर रही हूँ, मार्केट से जो फेस वॉश मिलता है वो सारी चीज़ें अवॉइड कर दे रही हूँ। नॉर्मल फेस वॉश करने के बाद ये पैक अप्लाई की थी एंड पैक अप्लाई करने के बाद अमेजिंग ग्लो आएगा। मसूर दाल में नेचुरल ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ है जो कि क्लिनजर का काम करता है, नेचुरल क्लिनजर माना जाता है मसूर दाल का। एंड मुल्तानी मिट्टी के बारे में क्या ही बोलूँ, मुल्तानी मिट्टी तो जब से है तब से क्लिनजर ही है और बहुत ही स्मूथ टोन में ले आएगा, ऑन इवन स्किन टोन को इवन करने में हेल्प करेगा, डलनेस को थोड़ा सा रिमूव करेगा, पिगमेंटेशन को अच्छे से ट्रीट करेगा। ये था मेरे हेयर का टेक्सचर। हाँ, ये आप लोग ये बोलोगे कि ये ड्रेस आप अभी अभी पहने हैं, ये मैं घर में पहनती हूँ तो <laughs> घर का ड्रेस मैं थोड़ी ना चेंज करूँगी, इतना अमीर नहीं हूँ मेरी जान। ये मेरे हेयर का टेक्सचर है और अमेजिंग ग्लो है मेरे हेयर में एंड फेस में। उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। Thank you so much for watching. मिलती हूँ मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक bye bye, take care, love you all.